ठीक है जी, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि हम किस तरीके से एक रिव्यू ऑफ लिटरेचर को या Literature Review को या डिफरेंट किस्म के टास्क को परफॉर्म करते हैं और हमने क्यों परफॉर्म करना है यूजिंग AI Tools, ठीक है। और अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं विद सम बेसिक databases, और databases की बेस पे फिर आगे हम मूव ऑन करने वाले हैं, ठीक है। और अब आपने मेरे साथ जो है नोटबुक्स भी अपनी ओपन कर लेनी है और साथ में गूगल क्रोम भी, and then I will show you different kind of links, तो आपने वो सेव करते जाने हैं लिख के, right. Literature review is the key to success in scientific writing. अगर किसी का Literature Review स्ट्रांग नहीं है, that person can not even write the research paper. यानी कि रिव्यू ऑफ लिटरेचर अगर आपने नहीं पढ़ा या आपने Literature Review नहीं किया हुआ तो आप कुछ भी सीख नहीं पाएंगे, और अगर आप सीख नहीं पाएंगे तो आप सिखा नहीं पाएंगे, यानी कि लिख नहीं पाएंगे। वो कहते हैं ना कि सबसे बड़ी गलती इंसान की जिंदगी में यही होती है कि वो जितना पढ़ रहा है उससे ज्यादा लिखना स्टार्ट कर दे। आप जितना पढ़ते हैं अगर उससे ज्यादा लिखना स्टार्ट कर देंगे ऑब्वियसली आप कोई गलती करेंगे। तो इसका मतलब यही हुआ कि अगर आपने एक पेपर लिखना है तो कम से कम उस फील्ड के तीस से चालीस पेपर्स पढ़ें जरूर, ठीक है। और वो तीस से चालीस पेपर फाइंड आउट कैसे करने हैं या पांच से सात पेपर्स बेसिक फाइंड आउट कैसे करने हैं उसके बारे में हम अब देखने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी स्टोरी लाइन क्या है, आपने करना क्यों है, वही चीज एम क्या है, मतलब क्या है, क्यों करना है। स्टोरी लाइन के लिए आपको खुद से पता होना चाहिए कि मेरा फील्ड ये है, मैंने ये वाली रिसर्च करनी है and I want to know कि किस किस ने इस पे काम किया हुआ है, राइट। तो आपको लिख के रखना है बाकायदा नोटबुक के अंदर। अभी आप लिखेंगे और आप अपने अपने फील्ड के मुताबिक सर्च करेंगे, ठीक है। सो इसको प्रैक्टिस हम करने वाले हैं। से फॉर एग्जाम्पल मेरा फील्ड है data science, agriculture and then plants and abiotic stress. ये चार कीवर्ड्स हैं मेरे मेन फील्ड के, ठीक है। अब इन चार कीवर्ड्स की स्टोरी लाइन मैंने बना लेनी है कि मैं क्या करना चाहता हूँ, राइट। जो अक्सर औकात आपके पीएचडी थीसिस का टाइटल भी होता है, जो आपके रिसर्च प्रोजेक्ट का टाइटल भी होता है, या जो आपके पेपर का टाइटल भी होता है, वो आपने स्टोरी लाइन उसकी बना लेनी कि कहां से शुरू करना है, कैसे एंड करना है। फिर आप आइडिया स्टेजिंग पे पहुंचते हैं। स्टोरी बना ली, अब आइडिया सोचना है उसके बारे में कि कैसे इस स्टोरी को अचीव किया जाए, right? Then the most important part is to know the keywords of that storyline and idea, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो मेरी स्टडी है, अगर मैं यहाँ पे एनोटेट करना स्टार्ट करूं, मेरे पास है जी पहला एग्रीकल्चर कीवर्ड एक मेरा ये हो गया, दूसरा डेटा साइंस।
तीसरा कीवर्ड है मेरा प्लांट्स, एग्रीकल्चर भी वही चीज़ है but I would write plant. और चौथा कीवर्ड है मेरे पास abiotic stress. I am just giving few keywords, बाकी मेरा फील्ड बहुत डाइवर्स है तो मैंने ये कीवर्ड्स दे दिए। तो आप अपने कीवर्ड्स खुद से डिजाइन करके आप लिखते हैं। मैंने पीएचडी के अंदर एक ट्रेनिंग ली, वहां पे बताया गया कि जब आपको अपने कीवर्ड्स पता होते हैं ना, then you know the focus of your research. जब कीवर्ड्स नहीं पता होते आप इधर उधर फिर वो कहते हैं ना वॉन्डर करते हैं। वॉन्डर का मतलब होता है कि इधर उधर घूमना, गुम जाना बेसिकली। तो अब ये कीवर्ड आपने अपनी रिसर्च के चार से पांच कीवर्ड अभी लिख लें प्लीज, अपनी नोटबुक पे लिख लें अपनी रिसर्च के या जिस चीज के बारे में आप कुछ लिखना चाह रहे हैं वो कीवर्ड्स लिख लें अपने पास। कीवर्ड्स वो वाले वर्ड्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं आपके पूरे टाइटल के, without any stop words. Stop words वो होते हैं is, am, are, was, were, of, the, the, समझ रहे हैं बात, उनके बगैर कीवर्ड्स होते हैं। ये कीवर्ड्स हैं, ठीक है, इनसे मिलके सेंटेंस बनता है। तो आपने ये कीवर्ड्स अपने लिख लेना अपने फील्ड से रिलेटेड। जो जब आप लिख लेंगे तब आपने डन लिख देना चैट के अंदर, ताकि मैं काउंट कर सकूं कि कितने लोगों ने लिख लिया। ठीक है, आज तक आप लोग गूगल स्कॉलर पे पेपर सर्च करते आए होंगे या गूगल पे सर्च करते आए होंगे या कहीं पे आप सर्च करते होंगे अपने पेपर्स कहीं पे, मतलब डिफरेंट वेबसाइट्स हैं, Scopus, there are many many websites. तो आपको पता है जब आप बड़ा सेंटेंस लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली एआई या टूल्स जो हैं सर्च इंजन वो सिर्फ कीवर्ड्स पे फोकस कर रहे होते हैं। आपको पता है इस चीज का? तो अगर आप सिर्फ कीवर्ड्स ही दे दें तो हम एआई को समझ के उससे बातें करने लग जाएं तो क्या ही बात है, ठीक है। अब आज के दौर का जो बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है वो है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। कैसे प्रॉम्प्ट बनाए जाते हैं। प्रॉम्प्ट होता है कि सर्च करने के लिए कैसे लिखना है, आपने अपनी नेचुरल लैंग्वेज के अंदर कैसे फाइंड आउट करना है कि कौन सी सर्च करने वाले। सो दीज आर कीवर्ड्स. अब हमने इससे अगले स्टेप पे मूव करना है। We need to put these keywords into different databases. Database क्या है? डेटाबेस है मजमुआ of all the research papers, दुनिया के जितने रिसर्च पेपर्स हैं गूगल स्कॉलर पे मिलियंस की तादाद में पड़े हैं। फिर एक और डेटाबेस है जिसका नाम है स्कोपस। स्कोपस कहता है कि मेरे पास सिर्फ वो पेपर्स हैं जो ऑथेंटिक जर्नल्स के हैं।
यानी कि टॉप क्वालिटी जर्नल्स के। फिर है वेब ऑफ साइंस, जिनका क्लैरिवेट एनालिटिक्स भी है, जो अभी हमने देखा था टॉप researchers. पबमेड है, साइंस डायरेक्ट है, गूगल स्कॉलर है, triple I, I triple E है, इस तरह के काफ़ी हैं। आप मुझे बता सकते हैं कि इन पांच डेटाबेसेस के अलावा आपको कौन-कौन से पता है? मैं यहाँ पे लिखता जाऊंगा। एक आया है I triple E Xplore. I know there are many others, मैंने जानबूझ के छुपाए हैं, आपने बताना है एंड we will add. Medicine के डिफरेंट हो सकते हैं। तो पहला है जी I triple E Xplore, semantic scholar है, विले है, Wiley, semantic scholar, Springer, paper switch code, Engineer Village, Elsevier. आप देख रहे हैं कि नाम इतने हैं कि खत्म होने को नहीं आते। अब एक बंदे ने रिसर्च करनी है, वो तो फिर सर पकड़ के बैठ जाएगा, यार ये उन्नीस में से कौन सा सिलेक्ट करूं मैं। समझ रहे हैं बात को? So we need to find a tool जो हमें बेस्ट रिजल्ट दे, बेस्ट इंफॉर्मेशन दे और जो हमारी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन के ऊपर पूरा उतरे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कीवर्ड रिसर्च से। मैं यहाँ पे अपनी ये वाली स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ। अब आपने जो मैं करता जाऊंगा यहाँ पे आपने भी वो परफॉर्मेंस देनी है। मैं जाता हूँ जो सबसे पहले ये आपके सामने गूगल क्रोम की मेरी स्क्रीन आपको नजर आ रही है, राइट? और आज गूगल बाकायदा इस लेडी को प्रमोट कर रहे हैं, इंडियन बायोकेमिस्ट हैं बेसिकली, उनके ऑनर के अंदर इन्होंने ये लगा, तो ये डिटेल आपको पता होगी। सो गूगल स्कॉलर पे आपने सबसे पहला काम करना है, गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद गूगल स्कॉलर पे जाना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे सर्च करते हैं अपने कीवर्ड्स, तो आपके सामने क्या आता है? अपने कीवर्ड्स जरा गूगल पे सर्च कीजिएगा सभी, अपने अपने कीवर्ड आप गूगल पे सर्च कीजिएगा।
ये मैंने अपने वाले कीवर्ड्स लिखे हैं, मैं इसको सर्च करता हूँ एंड यू कैन सी कि मेरे पास जो रिजल्ट आ रहे हैं ना वो डिफरेंट किस्म की वेबसाइट्स उठा के मेरे पास सारे के सारे कोई पेपर्स आ रहे हैं, कोई मेरे पास ब्लॉग्स आ रहे हैं, कोई वीडियो किसी ने लगाई है वो भी आ जाएगी, कोई किसी की प्रेस रिलीज है वो भी आ जाएगी। मेरे पास जितना भी वेबसाइट्स का डेटा है वो सारे के सारा आ रहा है और गूगल कभी ख़त्म नहीं हो रहा। दस पेजेस, ग्यारह पेजेस, बारह पेजेस इस तरीके से आने आना स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही मैं सेम चीज़ को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके गूगल स्कॉलर लिखता हूँ तो ये गूगल स्कॉलर की एक वेबसाइट ओपन होती है। इस पे जाके बाय द वे अगर आप अपनी प्रोफाइल बनाएंगे तो माई प्रोफाइल पे क्लिक करके आपकी प्रोफाइल आ जाएगी and then you can view के आपके कितने पेपर्स हैं और कितनी साइटेशन, एच इंडेक्स कितना है और आई टेन इंडेक्स कितना है, एवरीथिंग इज देयर। सो अगर मैं यहाँ पे data science, agriculture, plant, abiotic search करता हूँ तो मेरे पास तकरीबन चार लाख अट्ठाईस हजार चीजें आई हैं, चार लाख अट्ठाईस हजार। और मैंने अभी पेटेंट्स इंक्लूड नहीं थे किए। अगर मैं पेटेंट्स को इंक्लूड करता हूँ और बाकी चीजें करता हूँ then I will have different number by the way. तो ये चार लाख अट्ठाईस हजार के करीब आ गई मेरे पास सर्च। ये तो बहुत ज्यादा नहीं है, मतलब आप में से कोई पढ़ेगा चार लाख अट्ठाईस हजार चीजें? नहीं। सो, हमारा डेटाबेस को सर्च करना ये स्ट्रेटजी पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इसको चेक करते हैं। आपके पास कितनी कितनी चीजें आई हैं। मेरे पास एक रिजल्ट्स आए हैं जी चार लाख अट्ठाईस हजार, एक के आए हैं सत्रह हजार पाँच सौ, आठ सौ अठारह। जिन्होंने ज्यादा लिखे होंगे कीवर्ड्स पाँच से सात, उनके कम आएंगे रिजल्ट्स, उनतीस हजार, तीस हजार तीन सौ। इस तरीके से आपके पास रिजल्ट्स आ रहे हैं। अब आपको एक मैं ट्रिक बताने लगा हूं। ये जब हमने सर्च किया ना तो जहां पे अकेला डेटा आ रहा था ना वो भी हमारे पास रिजल्ट आ रहा है, जहां पे अकेला साइंस लिखा आ रहा था वो भी आ रहा है, जहां पे एग्रीकल्चर लिखा आ रहा था अकेला वो भी, प्लांट्स भी, ए बायोटेक भी और स्ट्रेस भी। अब मैं क्या करने लगा हूं, इनके इर्द गिर्द कोटेशन मार्क लगाता हूं। तो एग्जैक्टली जितनी मैंने स्पेस दी है, जितना कंपाउंड वर्ड है, मतलब ये कि ए बायोटिक स्ट्रेस इकट्ठा लिखा होगा तो वो रिजल्ट आएंगे मेरे पास। स्पेस मतलब ए बायोटिक स्पेस स्ट्रेस अगर इकट्ठा लिखा होगा वो रिजल्ट आएंगे, सिर्फ ए बायोटिक लिखा होगा तब भी नहीं रिजल्ट शो होंगे, सिर्फ स्ट्रेस लिखा होगा तब भी नहीं होंगे। सो चार लाख अट्ठाईस हजार यहाँ पे है। अगर मैं इसको दोबारा से सर्च पे क्लिक करता हूँ, कितने रह गए जी, ग्यारह सौ साठ।
ठीक है। सो कोटेशन मार्क्स का क्या मतलब है? Quotation marks help you to refine your research. एक तो होगी ये बात। दूसरी बात, आपके ये जितने भी आर्टिकल्स हैं ना, कोई 2019 में पब्लिश हुआ है, 20 में, 22 में, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अगर आप चाहें तो यहाँ पे सिंस 2023 पे क्लिक करें, सारे 2023 के आगे। मेरे पास 2023 में एक सौ सैंतालीस रिजल्ट्स हैं, 2022 से अब तक 385 हैं। So you can define the range. अगर आपको लेटेस्ट आर्टिकल चाहिए आप क्या करेंगे, ये सिंस 2023 पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे then you can also make a custom range कि मैं चाहता हूं 2015 से लेके 2005 तो नहीं, 2015 से लेके 2023 तक के जितने आर्टिकल हैं सारे हैं। Those are 893 articles including books and papers, ठीक है। और अगर आपके कम रह रहे हैं आर्टिकल तो आप उसमें से एक आधा कीवर्ड रिमूव कर दें तो आपके आर्टिकल ज्यादा होना स्टार्ट हो जाएंगे। यानी कि लेस इंपॉर्टेंट कीवर्ड याद रखें, लेस इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को ओमिट करना था हमने, ठीक है। ये तो होगी ये वाली चीज। फिर अगर आप सॉर्ट बाय डेट करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। And if you want to play along तो आप बहुत और भी काम कर सकते हैं, राइट। एक और काम करते हैं हम, एनी टाइप पे अगर क्लिक करना है तो एनी टाइप आ जाएगी। सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स निकालने हैं तो you can see the review articles by clicking here, ठीक है। टाइप पे या रिव्यू आर्टिकल्स, या आप इस यहां से देख सकते हो। ये अपडेट है रिसेंट इनकी। अब अगली चीज, गूगल स्कॉलर का सबसे बड़ा फायदा यह है कि साइट पे क्लिक करके आप उसकी साइटेशन यहाँ से ले सकते हैं या अपने सॉफ्टवेयर के लिए डाउनलोड कर सकते हैं, which is not our topic today, लेकिन सिर्फ आपको बताने के लिए मैं कह रहा हूँ। सेकंड, इसका आप ये इसको सेव कर सकते हैं तो ये आपकी प्रोफाइल में सेव हो जाएगा आर्टिकल्स। अगला काम ये है कि ये वाला आर्टिकल जो 2019 में आया, this is cited by 22 people. आप यहाँ पे साइटेड बाय पे क्लिक करें and then you will find all those related articles जिन्होंने इसे साइट किया, ठीक है। तो ये Literature Search हम कर रहे हैं बेसिकली। अब अगर मैं आपको एक और चीज बताऊं, मैं यहां पे लिखता हूं डेटा साइंस, प्लांट्स, एग्रीकल्चर, ये सारा कुछ लिखा, मेरे पास आए हैं 1160। अगर मैं यहां पे बिटवीन दिस एंड लगाऊंगा तो मेरे पास आर्टिकल फिर भी 1160 है। अगर मैं यहां पे और लगाता हूं, मेरे पास आर्टिकल्स कितने हो गए?
तकरीबन दो लाख। अब मैं बताता हूं ये क्यों हो रहा है। बूलियन ऑपरेटर्स इन्हें बोला जाता है एंड और और को। इनका क्या मतलब है? एंड का मतलब है कि एक आर्टिकल के टाइटल या एब्स्ट्रैक्ट के अंदर या मेन इंफॉर्मेशन के अंदर उसके राइट वाली इंफॉर्मेशन भी आ रही है और लेफ्ट वाली भी आ रही है, दोनों आ रही हैं, दोनों का होना जरूरी है। दैट इज कॉल्ड एंड। अगर मैं कहूं या तो लेफ्ट आ जाए या राइट आ जाए, दैट इज कॉल्ड और। दोनों में से एक भी हो वो भी आर्टिकल आएगा। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं, जब मैंने डेटा साइंस एंड एग्रीकल्चर लिखा, मेरे पास आर्टिकल्स हैं चौहत्तर हजार तीन सौ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इसको यहां पे लिखता हूं और, तो मेरे पास तकरीबन फाइव मिलियन आर्टिकल्स हैं, ठीक है। और से आपकी सर्च स्ट्रेटेजी बढ़ जाती है। और का मतलब क्या है? और का मतलब ये है कि सिर्फ डेटा साइंस वाले आर्टिकल, ठीक है, प्लस आपके एग्रीकल्चर वाले आर्टिकल, ये दोनों जमा करके आपको रिजल्ट दे रहा है। और का मतलब ये, ठीक है, एंड और और की समझ आ गई होगी आपको। इस तरीके से आप आर्टिकल निकालते हैं। ये तो हो गया ट्रेडिशनल तरीका जो सालों से चलता आ रहा है, सालों से ये काम चलता आ रहा है, ठीक है। और बाकायदा गूगल स्कॉलर का स्कॉलर बटन भी है एक्सटेंशन के तौर पे। अगर आप क्रोम एक्सटेंशन में जाएं, गूगल स्कॉलर क्रोम एक्सटेंशन, तो आप ये स्कॉलर बटन इसका ये भी इनेबल कर सकते हैं। ये क्या करता है, आपको बताता है कि आपका पेपर ये गूगल स्कॉलर पे अवेलेबल है कि नहीं। सिर्फ टाइटल पेस्ट करें वहां पे तो गूगल स्कॉलर का लिंक आ जाता है उस आर्टिकल का। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ एक्सटेंशंस के अंदर जाके, मेरे पास इसको मैंने एक्टिवेट किया हुआ था, just a minute. By the way ये सारी की सारी एक्सटेंशंस मैं आपको देने वाला हूँ, सो डोंट वरी। यहाँ से मैं इनेबल करता हूँ इसे, ये स्कॉलर बटन आ गया। आप क्या करते हैं, इस स्कॉलर बटन के अंदर किसी एक चीज का टाइटल लिखेंगे ना तो उसका नाम आना शुरू हो जाएगा। मैं दिखाता हूँ आपको। ये मैंने लिखा कॉपी, ये गूगल स्कॉलर के बटन के अंदर मैंने इसको पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद मैं एंटर करता हूँ, यहीं पे मेरे पास गूगल स्कॉलर की इंफॉर्मेशन आ गई। So I don't need to go towards Google Scholar. सही है। अगर आपने इसको लहदा ओपन करना है, बड़े पे क्लिक कर दें, लो जनाब आ गया। सो गूगल स्कॉलर पे जाने की बजाय आप सेम काम स्कॉलर बटन के ऊपर रहते हुए कर सकते हैं। This is the first thing जो आप डेटाबेस को चेक करने के लिए करते हैं। ये था गूगल स्कॉलर के लिए। गूगल स्कॉलर एक डेटाबेस का सर्च इंजन है, ठीक है। अब चलते हैं पबमेड।
पबमेड इस तरीके से सर्च इंजन है। आप सेम एनोलॉजी सेम कीवर्ड्स यहाँ पे भी पेस्ट करेंगे तो आपके पास सेम रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे। एग्रीकल्चर एंड डेटा साइंस, लेकिन इनकी तादाद कम होगी। And you can see the articles like this. ये बेसिकली मेडिकल या बायोलॉजी के लोगों के लिए बहुत बड़ा डेटाबेस है, ठीक है। तो आप अगर बायोलॉजी के हैं तो आप पबमेड को यूज करें and you can find the articles like this. और अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ मुफ्त वाले आर्टिकल्स आपके पास हैं, just click on this button, ये आ गया आपके पास सिर्फ फ्री वाले आर्टिकल्स, ठीक है, जिनका फ्री में पूरे का पूरा डेटाबेस पड़ा हुआ है। फिर आप चाहते हैं कि सिस्टमैटिक रिव्यूज आए, आप सिर्फ उस पर क्लिक करें, ये सारे सिस्टमैटिक रिव्यूज आ गए, ठीक है। सिस्टमैटिक रिव्यू ये होता है जो आपको बताता है कब से कब तक किस साल में कौन सा पेपर किसने पब्लिश किया, समथिंग लाइक दैट। आप चाहते हैं कि इसमें मेटा एनालिसिस आए, you can click on the meta analysis और सारे के सारे इस फील्ड के मेटा एनालिसिस आपके पास आ जाएंगे जितने भी पब्लिश हों, ठीक है। And this database is really big. फिर आप इंग्लिश लैंग्वेज वाले और बाकी एडिशनल फिल्टर भी ऐड कर सकते हैं कि किस किस स्पेसिफिक बंदे ने कौन सा काम किया है, राइट जी। ये दूसरा हमारा डेटाबेस हो गया पबमेड। तीसरा हमारे पास है, उसको मैं स्कोपस यहाँ पे लिखता हूँ। ये फ्री में अवेलेबल नहीं होता सभी के लिए, ठीक है, ये सिर्फ उनको अवेलेबल है जिनकी आईडी बनी हुई है। तो ये बाकायदा मेरा एक स्टूडेंट है, मैंने उसका ईमेल लिया हुआ है। जर्मनी में ये फ्री में अवेलेबल नहीं है, but in some countries like Spain और या आपका जो यूरोप के इटली है, आपके ईमेल के थ्रू आप इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। अदर भी कंट्रीज हैं, यूएस के अंदर तो सारे अवेलेबल हैं। इस वजह से मैं कहता हूँ अपने स्टूडेंट ईमेल को एक्टिवेट रखें। लम्स वालों के लिए ये फ्री में अवेलेबल है, मेरे ख्याल से सुपीरियर यूनिवर्सिटी वालों के लिए भी फ्री में अवेलेबल है स्कोपस का database, and this is more credible database. UK वालों के लिए भी अवेलेबल है, आप ट्राई करें, यूके में अवेलेबल है अगर आपकी यूनिवर्सिटी की ईमेल है तो, ठीक है। तो आपने साइन इन करना होता है इस पर। अब आप इसमें और रिफाइन सर्च करने वाले हैं। चाइना में बाकायदा वेबसाइट्स हैं जो तकरीबन दो तीन सौ रुपये में सेल कर रही होती हैं स्कोपस डेटाबेस को सर्च करना, so you can find out those people. यहाँ पे क्या फायदा है इसका, आप आर्टिकल टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट और कीवर्ड्स, यानी कि तीन मेन चीजें जो होती है ना आर्टिकल की, सिर्फ उसमें सर्च करते हैं। मतलब मैं सेम चीज जो सर्च करूंगा यहाँ पे डेटा साइंस, आपको पता है ना कि मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, ये कोटेशन मार्क्स क्यों लगा रहा हूँ, ये मैं इस वजह से लगा रहा हूँ कोटेशन मार्क्स।
बाय द वे आप चेक कर सकते हैं अगर आपको स्कोपस की एक्सेस मिल रही है, दैट्स ग्रेट। जो नहीं कुछ भी कर रहे, यकीन माने ये जो चीज़ें हम बता रहे हैं ना, ये बड़े बड़े प्रोफेसरों को भी नहीं पता। तो बिलीव मी, मैंने कंडक्ट करवाई है रिसर्च की वर्कशॉप्स, आई नो दैट। मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे बहुत पता है या आपको मैं बहुत बता रहा हूँ, but there are few things जो लोग जानबूझ के छोड़ जाते हैं, मिस कर जाते हैं कि यार कोई नहीं कर लेंगे, ये वो कर लेंगे वाला काम होता है। अब आप चेक कीजिएगा, बाय द वे स्कॉपस के ऊपर सिर्फ वो जर्नल आते हैं जिनका क्रेडिबिलिटी या साइटेशन स्कोर ज्यादा होता है, मतलब हाई क्वालिटी पेपर्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, ये सिर्फ वो वाले पेपर्स मेरे पास आएंगे जिनके टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट या कीवर्ड के अंदर ये दो अल्फाज यूज हुए हैं, सिर्फ वो पेपर्स आने वाले हैं। सर्च एंड लुक, आपके पास सिर्फ 230 डॉक्यूमेंट आए हैं which is highly high quality papers, और इसमें आपके रिसर्च भी हैं, रिव्यू भी हैं। अब अगली चीज देखिएगा, यहां पे आपको यह भी बताया जा रहा है कि किस साल में कितने पेपर पब्लिश हुए हैं, लुक, और कौन कौन से आपने रखने हैं, इंडिविजुअली देखना है वो भी आ जाएंगे। ये पढ़े हैं 2023 में 20 है, 2022 में 55 है, 21 में इतने इतने इतने। मैंने आपको बोला था ना कि देर आर फ्यू वेज जिनकी बेस पे आप अपने फील्ड के टॉप ऑथर्स देख सकते हैं। हियर यू गो, जिसके ज्यादा आर्टिकल वो टॉप ऑथर, उसका कीवर्ड आपने डिसाइड करने हैं। समझ आई बात की? अब अगर एक आर्टिकल एक बंदे के ज्यादा आर्टिकल है, you can find it here. फिर यही नहीं, आप अपना स्पेसिफिक फील्ड भी चूज कर सकते हैं। ऑब्वियसली अब आपको समझ आई होगी कि डेटा साइंस जो है वो एग्रीकल्चर का फील्ड नहीं है, बेसिकली ये कंप्यूटर साइंस का फील्ड गिना जाता है। That is why most of the papers are in computer science category. Then अब इस पूरे के पूरे के अंदर ना रिसर्च आर्टिकल को हम आर्टिकल बोलते हैं। अगर आपने सिर्फ रिसर्च आर्टिकल लेने हैं तो आप इस पे चेक बॉक्स लगा के लिमिट टू कर देंगे and it will show you like this. ये सिर्फ और सिर्फ छिहत्तर डॉक्यूमेंट हैं जो रिसर्च आर्टिकल्स हैं। And I can make a graph. ये मेरा ग्राफ शो करता है जो बाकायदा एक फिगर है आपके पेपर की। आप रिव्यू आर्टिकल लिखते हुए ये लिख सकते हैं कि हमने ये कीवर्ड सर्च की है स्कॉपस के अकॉर्डिंग 2023 में 9 पेपर पब्लिश हुए हैं अभी तक, 2022 में टोटल 16 पेपर्स पब्लिश हुए हैं इस टॉपिक पे, और उससे पहले 18 हुए। ये 9 पेपर ये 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 कह रहे हैं, ये 18 पेपर ये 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 कह रहे हैं। So you can make a story of your article. अब मैंने आर्टिकल पे इसको किया था, मैं इसको बैक जाता हूं तो मैं सिर्फ रिव्यू पेपर भी निकाल सकता हूं 17। तो मैंने रिव्यू पे क्लिक किया and now I can see कि ये मेरे सारे के सारे रिव्यू पेपर्स आ गए। अब आप कह रहे होंगे कि यार ये तो ठीक है, सारा कुछ हमारे पास आ गया, लेकिन हमने तो पढ़ के पेपर सेलेक्ट करने हैं। यहाँ पे क्लिक करें, सभी के सभी के एब्स्ट्रैक्ट शो होने लग जाएंगे।
ठीक है। और अगर किसी को नहीं पता, कंट्रोल एफ के बाद आप सर्च कर सकते हैं कि मैंने किस चीज पे काम करना है। मैं टेम्परेचर लिखता हूँ, टेम्पोरल लिखता हूँ, कुछ भी लिखता हूँ तो वो मेरे पास आना स्टार्ट हो जाएगा। मैं लिखता हूँ बिग, बिग डेटा, ये मेरे पास आ जाएगा। So you can find exact paper जिसमें आपकी रिसर्च के बारे में बात हो रही है, ठीक है। एंड देन मैंने ये रिव्यू को भी वाप-, वापस चला गया। फिर कुछ पेपर ऐसे होते हैं जो कंट्री वाइज पब्लिश्ड हैं। अब आप खुद मुझे बताएं कि डेटा साइंस इन एग्रीकल्चर में सबसे ज्यादा किस कंट्री ने पेपर पब्लिश किए हैं जी? इंडिया के, फिर यूनाइटेड स्टेट्स के, फिर चाइना आ रहा है। पता आपको भी सभी को है कि आईटी इंडिया के अंदर काफी बूम पकड़ रही है। So you can have an idea. आप बाकायदा ये बता सकते हैं अपने पेपर में कि कौन सा कंट्री सबसे ज्यादा पेपर पब्लिश कर रहा है। यही नहीं, अभी जरा और सुने, इसी चीज को आप एक ग्राफ में बना के अपना ट्वीट नहीं कर सकते कि मेरे फील्ड में सबसे ज्यादा इस वक्त पेपर इसके हुए हैं। आप एक प्रेस रिलीज नहीं निकाल सकते छोटी सी कि किस कंट्री ने कितने पेपर पब्लिश किए हैं। इन न्यूज आउटलेट ऐसे काम करते हैं बाकायदा, राइट। देन आप एक और काम कर सकते हैं कि जो आर्टिकल फाइनल पब्लिश हो चुके हैं आप उस पर क्लिक करके सिर्फ वही ले सकते हैं। आर्टिकल इन प्रेस वाले यहां से ले सकते हैं। So Scopus is one of my favourite databases. By the way English पे क्लिक करना ना भूलिएगा, वरना फ्रेंच में, जर्मन में, चाइनीज में पेपर आना स्टार्ट हो जाएंगे, जैसे फ्रेंच एंड जापानीज का भी आया हुआ है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि आपको सारे के सारे फ्री वाले पेपर मिले, so you can click on this, this and other one as well. तो आपको सारे फ्री पेपर मिलेंगे। फ्री पेपर का मतलब ये है कि सारे के सारे पेपर पीडीएफ में डाउनलोडेबल है, ठीक है। And this is the beauty. और अगर आपके पास स्कोपस की एक्सेस है, इसका मतलब है आपके पास एल्सवेयर की भी एक्सेस है, तो आपके सारे के सारे पेपर तकरीबन फ्री निकल आएंगे। तो जिनके पास स्कोपस की एक्सेस होती है उनके पास जर्नल्स की भी एक्सेस है और उन्हें फ्री पेपर मिलते हैं। तो स्कोपस डेटाबेस आपके पास आ गया। वेब ऑफ साइंस की बात करते हैं। दैट्स अनदर डेटाबेस जो सिर्फ मेरी यूनिवर्सिटी में रह के चलता है, घर पे नहीं चलता। और आप भी इसके ऊपर अपनी आईडी चेक कर सकते हैं वेब ऑफ साइंस के ऊपर, और इस पे आप काम कर सकते हैं। ये भी बहुत बड़ा डेटाबेस है, सिमिलर टू स्कोपस, ठीक है। और आप सर्च को लिमिटेड भी कर सकते हैं और आगे भी लेके जा सकते हैं। So you can also find DOIs and a lot of other things. ये डेटाबेस की बात हो रही है। ये है सादा डेटाबेस। अभी कीमे वाले आने हैं, समझ लगी बात की? ये मैं सिर्फ आहिस्ता आहिस्ता आपको लेके जा रहा हूँ उसी तरफ। आई ट्रिपल ई की बात करते हैं, इसके बारे में बात हो रही थी। ये इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा डेटाबेस है, ठीक है। So you can search I E E website और you can search also for articles. तो आई ई ई एक्सप्लोर के नाम से है वो, लाइक दिस। यहाँ पे कितने आर्टिकल्स पड़े हैं जी? फाइव मिलियन, ठीक है। और यहाँ पे आप books, conference paper, courses, journal, magazine, standards, author, citation, सारा कुछ यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। So this is another database. अगर आपको किसी डेटाबेस को यूज करने का नहीं पता तो उसकी एक दफा इंस्ट्रक्शंस पढ़ लें या गूगल पे सर्च कर लें, how to use I triple E Xplore, how to use Scopus, how to use others and how to use others, ठीक है जी। ओके, आप में से कितने लोगों के पास स्कोपस की एक्सेस है, आपने चेक किया होगा? जिनके पास एक्सेस है वो प्लीज मुझे बताइएगा। माशाल्लाह, जबरदस्त, ये बहुत बड़ी नेमत है। अभी आपको इसकी समझ नहीं है, जो मेटा एनालिसिस लिखते हैं ना हमारे जैसे लोग, आपकी सोच है। मैं जर्मनी में बैठा हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक्सेस नहीं होती अक्सर यूनिवर्सिटीज में, लोगों की मिन्नतें करनी पड़ती हैं, यार स्कोपस देना दो मिनट के लिए। तो अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने स्टूडेंट्स अच्छे दिए हुए हैं तो वो शेयर कर देते हैं ऐसे। तो जिनके पास नहीं है ना, चाइना वाले लोग जो हैं। अच्छा, अगर आपके पास यहाँ पे स्कोपस प्रीव्यू लिखा आ रहा है, वो अवेलेबल नहीं है आपके लिए एक्सेस उसकी। साइन इन करके चेक करें कि अवेलेबल है कि नहीं, ठीक है। And there are many other libraries, H E C databases हैं आपके अपनी यूनिवर्सिटी के ऊपर, आप लाइब्रेरी में जाएंगे वहाँ के डेटाबेसेस हैं। जैसे अगर कोई यूनिवर्सिटी ऑफ किसी इटालियन यूनिवर्सिटी में आप अपनी यूनिवर्सिटी की डिजिटल लाइब्रेरी में जाके क्लिक करें, वहां पे भी पता चल जाता है आपके पास डेटाबेसेस कौन कौन से हैं, ठीक है। और अगर आप अपनी डिफरेंट यूनिवर्सिटी की वेबसाइट्स पे जाके डिजिटल लाइब्रेरी वालों से पूछ लेना ईमेल करके, वो भी आपको बता देते कि इसकी एक्सेस है या नहीं। So you don't need to worry about that. Scopus is one of the best things. फिर बाकी चीजें आती हैं, राइट? कोई समझ आई है कि हम कर क्या रहे हैं यहाँ पे? ये की थी आज की वर्कशॉप की, अभी आगे कीज आनी है, ठीक है। अब यहाँ पे हम छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर अगले लेक्चर की तरफ मूव करते हैं।